Hello friends, welcome to Jobs Affairs channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं institute of banking personnel selection IBPS की तरफ से जो ऑफिसर स्केल वन, टू और थ्री और इसके अलावा ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ की जो रीजनल रूरल बैंक्स हैं वहाँ पर जो वैकेंसीज निकाली गई हैं उनके बारे में। इस वीडियो में हम सिर्फ पंजाब के लिए जो वैकेंसीज निकाली गई हैं उनके बारे में ही बात करेंगे। यहाँ पर जो है पंजाब ग्रामीण बैंक के लिए आपकी ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ की वन थर्टी थ्री एक सौ तैंतीस वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें एससी की ट्वेंटी सेवन है, ओबीसी की ट्वेंटी थ्री है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की थर्टीन है और अनरिजर्व कैंडिडेट की सेवेंटी वैकेंसीज यहाँ निकाली गई हैं। सेकंड वैकेंसी जो है ऑफिसर स्केल वन की, वो एट्टी टू टोटल वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें एससी कैंडिडेट के लिए ट्वेल्व वैकेंसीज हैं, एसटी के लिए फाइव हैं, ओबीसी के लिए नाइनटीन है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए एट वैकेंसी है और थर्टी एट वैकेंसी जो है वो अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। जो क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी गई है ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ की, वो है आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में, किसी भी डिसिप्लिन में। साथ ही आपको लोकल लैंग्वेज जो है वो आनी चाहिए, जैसे पंजाबी, पंजाब के लिए आपको पंजाबी जो है कंपलसरी है, आपको पंजाबी लैंग्वेज जो है वो आनी चाहिए। और वर्किंग, आपको वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर की। और नेक्स्ट, नेक्स्ट वैकेंसी जो है वो है officer scale one assistant manager की। इसके लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास किसी भी डिसिप्लिन में, लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए और नॉलेज होनी चाहिए आपके पास कंप्यूटर की। और प्रेफरेंस उन कैंडिडेट्स को दी जाएगी जिनके पास डिग्री होगी एग्रीकल्चर की, हॉर्टिकल्चर की, फॉरेस्ट्री की, एनिमल हस्बेंड्री की, वेटनरी की, वेटनरी साइंस की, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की, पीसी कल्चर की, एग्रीकल्चर मार्केटिंग की, कोऑपरेशन की, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, मैनेजमेंट की, लॉ, इकोनॉमिक्स एंड अकाउंटेंसी की जिनके पास नॉलेज या डिग्री होगी उन्हीं कैंडिडेट्स को जो है प्रेफरेंस दी जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट्स में यहाँ पर जो ये एप्लीकेशन फिलअप होना स्टार्ट हुई है आपकी एक छः दो हज़ार तेईस से, और जो लास्ट डेट है इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करने की वो है आपकी इक्कीस छः दो हज़ार तेईस। इक्कीस जून दो हज़ार तेईस जो है वो इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट है। प्री एग्ज़ाम ट्रेनिंग जो है आपकी सतारह से बाईस जुलाई के बीच में होगी और ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो ये कंडक्ट की जाएगी प्री एग्ज़ाम की वो अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में होगी और रिज़ल्ट जो है प्री एग्ज़ाम का अगस्त सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आ जाएगा। जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा मेंस का वो सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आपका आ, बताया गया है, टेंटेटिव डेट्स हैं ये आपकी। जो एज लिमिट यहाँ रखी गई है officer scale one assistant manager की, आप जो है वो मिनिमम अठारह साल के होने चाहिए और मैक्सिमम आपकी एज जो है वो तीस साल हो सकती है। ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ की के लिए जो एज लिमिट बताई गई है वो मिनिमम आप अठारह साल के होने चाहिए, मैक्सिमम आपकी एज जो है वो ट्वेंटी एट ईयर्स हो सकती है। एज रिलैक्सेशन जो है वो रिजर्व कैटेगरी को प्रोवाइड की गई है एज़ पर गवर्नमेंट रूल, जैसे एससी कैंडिडेट या एससी एसटी कैंडिडेट्स को फाइव ईयर की एज रिलैक्सेशन होती है, ओबीसी कैंडिडेट को थ्री ईयर की, फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट जो है उनको टेन ईयर्स की एज रिलैक्सेशन होती है और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट जो है उनको एज़ पर गवर्नमेंट रूल जो है एज रिलैक्सेशन यहाँ प्रोवाइड की गई है।
जो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ रखी गई है वो ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए, अगर आप S C, S T, P W B D, ex serviceman candidate हैं तब आपको वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ जो है एप्लीकेशन फ़ीस देनी है। और अगर आप general E W S O B C candidate हैं तो आठ सौ पचास, एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ जो है वो आपको एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ देनी है। ऑफिसर स्केल वन के लिए आपको अगर आप S C, S T, P W B D candidate हैं तब आपको वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ जो है वो एक सौ पचहत्तर रुपये जो है वो एप्लीकेशन फ़ीस देनी है। और अगर आप general E W S O B C candidate हैं तब आपको आठ सौ पचास, एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ जो है वो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ देनी है। इस नोटिफिकेशन का लिंक जो है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ जाके आप इस नोटिफिकेशन को चेक कर लेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you and have a nice day.